Acid bases and salts class ten के केमिस्ट्री चैप्टर टू, ठीक है, ये हम इनका सारा एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। आप प्लीज़ वीडियो से पहले आप जो क्वेश्चंस है आ रहे हैं उसको पहले आप पहुँच करके सॉल्व करना, उसके बाद अगर आपसे नहीं बने तो आप उसे आंसर देखना। तो चलिए बिना लेट किए हुए हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना एमसीक्यू क्वेश्चन सारे करेंगे एसिड बेस एंड सॉल्ट्स के, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपका दिख रहा होगा एसिड बेस सॉल्ट्स का, कि आपका बोलता है ten M L of a solution of N A O H sodium hydroxide is found to completely neutralize eight M L of given solution hydrochloric acid. If we take 20 ml of same solution of NaOH sodium hydroxide, the amount of HCl solution, the same solution as before required to neutralize it will be. तो आप देखिए कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होता है, जब एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और वाटर बनता है, तो उसे हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। तो यहाँ पे N A, N A O H plus क्या हुआ, एच सी एल रिएक्ट किया और क्या बना लेगा सर, न्यूट्रलाइज कर लेगा, क्या बना लेगा, N A C L salt बन गया, प्लस क्या बनेगा, वाटर बनेगा। अब बोल रहा है कि अगर हम ten M L N O H लिए तो हमें कितना, आठ एम एल हमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेना पड़ा। जब अगर ten M L, ten M L हम एन ए ओ एच लिए, एन ए ओ एच लिए तो हमें कितना न्यूट्रलाइज करने के लिए आठ एम एल हमें क्या लेना पड़ा, हमें एच सी एल लेना पड़ा। तो अगर हमें कितना ट्वेंटी एम एल में पूछा है तो एक एम एल में कितना लेना पड़ेगा, एक एम एल एन ओ एच लेंगे तो कितना लेना पड़ेगा हमें, eight by ten M L लेना पड़ेगा sir. Eight by ten M L क्या लेना पड़ेगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेना पड़ेगा। फिर उसी तरह अगर हम अगर एक एम एल में कितना eight by ten M L हो गया, तो अगर आप पूछे ट्वेंटी एम एल में, ट्वेंटी एम एल में पूछे तो ट्वेंटी एम एल में क्या हो जाएगा, twenty M L N A O H कितना रिक्वायर्ड होगा आपके eight by ten into eight by ten into twenty M L H C L. क्या हो जाएगा, टेन टू जा ट्वेंटी, एट टू जा क्या हो जाएगा सिक्सटीन। कितना एम एल चाहिए, sixteen M L H C L चाहिए। अगर twenty M L N O H ले रहे हो तो आपके सिक्सटीन एम एल क्या लेना पड़ेगा, एच सी एल लेना होगा। क्या ये रिएक्शन को न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएंगे सर। तो समझ में आ गया, यूनिटी मेथड से हम सॉल्व कर सकते थे। अब आता है next question, question number thirty five बोलता है which of the following types of medicine is used for treating indigestion caused by overeating. कभी आप ज़्यादा खा लेते हैं, ठीक है, तो अनपच उसको बोलते हैं कि जो डाइजेशन फूड अब मेरा डाइजेस्ट नहीं करता है, उस समय में हम कौन मेडिसिन लेते हैं, तो एंटा एसिड लेते हैं। वहाँ पे क्या हो जाता है, एसिड हो जाता है, एसिड जनरेट हो जाता है, तो क्या ले लेते हैं, बेस ले लेते हैं और यहाँ पे एंटा एसिड वहाँ पे खा लेते हैं, ठीक है। तो एंटा एसिड में क्या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ये सब का गोली हम खा लेते हैं, या बेकिंग सोडा या इनो पी रहे हो ना, इनो क्या है, एंटा एसिड का काम करता है। समझ में आ गया, क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स बोलता है क्या, थर्टी सिक्स आपको बोलता है a solution react with marble chips to produce a gas which turns lime water milky, the solution contains. कि एक आप मार्बल चिप्स को रिएक्ट सोल्यूशन से क्या करवा रहे हो, रिएक्ट करवा रहे हो, तो वहाँ पे एक गैस प्रोड्यूस हो रहा है सर, और ये गैस क्या कर रहा है, लाइम वाटर में जब पास करवा रहे हैं तो वो क्या कर दे रहा है, मिल्की बना दे रहा है। क्या पैसा बना दे रहा है, दूध सा बना दे रहा है। तो वो जो आप किससे रिएक्ट करवाओगे, तो मार्बल चिप्स का फॉर्मूला क्या होता है सर, कैल्शियम कार्बोनेट। क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, C A C O three plus आप जब उससे क्या रिएक्ट करवा दो, किससे, सल्फ्यूरिक एसिड से जब रिएक्ट करवा देते हैं कैल्शियम कार्बोनेट को, ठीक है, तो वहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या बनता है आपका, कैल्शियम सल्फेट बनता है sir, calcium sulphate plus water बनता है, प्लस क्या बनता है, वाटर बनता है, और क्या बनता है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड। जब एक कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम कहाँ से पास करवा दे, आप कहाँ, लैम वाटर से पास करवा दो, C A O H whole two solution से पास करवा दो, तो क्या बन जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट बनता है यहाँ पे और वाटर, तो यही आपका क्या, मिल्की बन जाता है। क्या हो जाता है, मिल्की कलर हो जाता है। समझ आ गया? तो क्या बनता है आपके एच टू सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जब रिएक्ट करवाओगे मार्बल चिप्स को, तब हमें क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिवॉल्व होता है, और जब हम उसे लैम वाटर से पास करवाते हैं तो मिल्की बन जाता है। समझ में आया? चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की ओर। थर्टी सेवन आपको बोलता है one of the following is not an organic acid, this is. कौन इसमें ऑर्गेनिक एसिड नहीं है सर, वो हमें बताना है। तो इथेनॉइक एसिड क्या होता है formula, C H three C double O H, ये आपका क्या ऑर्गेनिक एसिड है। Formic acid C H C double O H, formula ये होता है, ये आपका क्या फॉर्मिक एसिड आपका क्या ऑर्गेनिक एसिड है। सिट्रिक एसिड आपका लेमन जूस में पाया जाता है सर, लेमन जूस, लेमन में, ठीक है, तो ये आपका सिट्रिक एसिड पाया जाता है। फिर आता है कार्बोनिक एसिड। कार्बोनिक एसिड आपका क्या फॉर्मूला होता है, H two C O three होता है सर। ये आपका एसिड वीक एसिड भी है और ये आपका ऑर्गेनिक नहीं, मिनरल एसिड बोल सकते हैं या इनऑर्गेनिक एसिड। तो कौन आपका ऑर्गेनिक एसिड नहीं है, कार्बोनिक एसिड सर। क्या फॉर्मूला होता है, H two C O three होता है। ये आपका क्या मिनरल एसिड होते हैं, ठीक है। चलते हैं question number thirty eight. Thirty eight आपका क्या बोलता है, थर्टी एट आपका बोलता है क्या, थर्टी एट, थर्टी एट आपका बोलता है सर, थर्टी एट आपको बोलता है the property which is not shown by acid. Acid के द्वारा किस क्या प्रॉपर्टी शो नहीं करता है, तो एसिड आपका क्या शॉर्ट टेस्ट शो करता है, लिटमस पेपर को रेड कर देता है, और पीएच जो वैल्यू जो होता है उसका लेस देन सेवन होता है। किसका सर, एसिड का। क्या नहीं होता है फील, वो सोपी अगर उसको टच करेंगे तो सोपी जैसा फील नहीं होता है। किसमें सोपी जैसा फील होता है, बेस में। तो क्या हो जाएगा यहाँ, दे हैव शॉर्ट टेस्ट, ये सही है। दे फील सोपी नहीं, वो टच करने पे सोपी के जैसा नहीं लगता है। किसमें नहीं लगता है, एसिड में। तो यही क्या बोल रहा है, कौन एसिड प्रॉपर्टी शो नहीं करता है, तो को कि दे फील सोपी, ये कौन प्रॉपर्टी कौन शो करता है, ये बेस शो करता है सर, ना कि एसिड शो करता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा।
समझ में आ गया। Question number thirty nine, question number thirty nine आपका बोलता है क्या कि the indicator which turn red in acid solution are, कि जो इंडिकेटर है वो एसिड में आपका टर्न क्या हो जाए, रेड हो जाए, रेड हो जाए तो आपका जो होता है सर लिटमस, लिटमस और लिटमस जो है वो ब्लू एसिड में ब्लू से किसमें हो जाता है चेंज, रेड में चेंज हो जाता है। और मिथाइल ऑरेंज में, मिथाइल ऑरेंज में आपका क्या, आपका जो है आपका येलो से, ठीक है, ठीक है, आपका मिथाइल ऑरेंज में तो लिटमस पेपर में क्या होता है, ब्लू लिटमस से रेड, अगर एसिड है तो आपका ब्लू से रेड हो जाता है। फिर मिथाइल ऑरेंज में भी आपका क्या ऑरेंज कलर से क्या हो जाता है, रेड कलर में चेंज हो जाता है एसिड में। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएँगे सर, क्या हो जाएँगे, ऑप्शन सी हो जाएँगे। टर्मरिक में क्या होता है, आपका येलो कलर का होता है वो, आपके वो अगर बेस में पड़ा तो क्या हो जाता है, रेड हो जाता है और आपका एसिड में कोई इफेक्ट नहीं शो करता है, ठीक। फिर फेनोथिलिन का आपका समझ में, फेनोथिलिन क्या होता है, कलरलेस होता है, ये बेस में आपका एसिड में कोई इफेक्ट नहीं शो करता है और आपका बेस में, बेस में वो कैसा पिंक कलर शो करता है सर, पिंक कलर शो करता है बेसिक सोल्यूशन में कौन, फेनोथिलिन। समझ में आ गया। तो रेड कलर किसमें किसमें हो जाता है, टर्न रेड किसमें किसमें कौन इंडिकेटर में करता है, आपका लिटमस और मिथाइल ऑरेंज में जब एसिड सोल्यूशन में डालते हैं तो लिटमस और मिथाइल ऑरेंज का इंडिकेटर जो है रेड शो करता है एसिड सोल्यूशन में। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी बोलता है क्या the discomfort caused by indigestion due to over eating can be cured by taking, कि डिस्कम्फर्ट अगर इंडाइजेशन हो जाए, जब ओवर ईटिंग ज़्यादा खा लेते हैं अनपच हो जाता है तो डिस्कम्फर्ट हो जाता है वहाँ पे, तो वो हम किससे क्योर करते हैं। तो ये क्या हो गया, आपका एसिडिटी वहाँ पे हो गया, पेट में क्या इंडाइजेशन हो गया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बेस लेना पड़ेगा। तो बेस में क्या लोगे, बेकिंग सोडा, जो आपके वीक बेस होते हैं वो खाते हैं। तो बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है sodium bicarbonate N A H C O three होता है सर। तो क्या लेंगे, बेकिंग सोडा लेंगे, क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट बोलता है फोर्टी वन, फोर्टी वन का बोलता है the property which is common between vinegar and curd is that they, कि विनेगर और कर्ड में क्या कॉमन प्रॉपर्टी है, दोनों क्या एसिड है, तो दोनों का टेस्ट कैसा होगा सर, शॉर्ट टेस्ट होगा, खट्टा टेस्ट होगा। क्या हो जाएगा उसका 41 का ऑप्शन डी हो जाएँगे, have short test. कैसा टेस्ट होगा, खट्टा टेस्ट होगा, खट्टापन होगा। अब आता है 42 सर, 42 बोलता है क्या, 42 क्या बोलता है आपका, 42 बोलता है कि the indicator, the indicator which produce a pink colour in a alkaline solution is phenolphthalein. क्या होता है, फेनोथिलिन में आपका कैसा वो कलरलेस से क्या हो जाता है, पिंक कलर में हो जाता है sir alkaline solution. Alkaline solution बोले तो बेसिक सोल्यूशन, बेस सोल्यूशन है, बेसिक सोल्यूशन। बेसिक सोल्यूशन में पिंक कलर किसमें टर्न हो जाता है, फेनोथिलिन में। लिटमस पेपर में क्या होता है, रेड से ब्लू चेंज होता है अगर बेसिक सोल्यूशन है तो, ठीक है। टर्मेरिक पेपर में आपका क्या हो जाता है, आपका येलो से रेड कलर हो जाता है। मिथाइल ऑरेंज में आपका वो कैसा कलर हो जाता है, ऑरेंज से येलो होता है बेसिक सोल्यूशन में। तो किसमें होता है आपका जो अल्कलाइन फेनोथिलिन कलरलेस से पिंक कलर में हो जाता है, किसमें, बेसिक सोल्यूशन में, किसमें, फेनोथिलिन इंडिकेटर में। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे सर। क्वेश्चन नंबर 43 बोलता है क्या कि अगर हम जिंक ग्रेनुअल्स लेते हैं और वहां से रिएक्ट करवाते हैं एक सोल्यूशन से, तो क्या मिलता है, एक गैस मिलता है which burns with a pop sound. Pop sound कौन बढ़ता है, आपका हाइड्रोजन गैस जो है सर वो पॉप साउंड से बढ़ता, ब-, बर्न करता है, पॉप साउंड के साथ वो जलता है। The solution content, solution में क्या कंटेंट कर, किया रहता है, तो जिंक जब एसिड के साथ रिएक्ट करे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड या सल्फ्यूरिक एसिड, तो क्या बनता है सर, जिंक क्लोराइड बनता है और आपका क्या हाइड्रोजन गैस देता है। क्या देता है, हाइड्रोजन गैस। ये जब ह-, गैस को हम क्या करते हैं, बर्न करवाते हैं सर, तो ये कैसा बर्न करता है, पॉप साउंड के साथ बर्न करेगा। कैसे, पॉप साउंड का क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा sir, option D hydrochloric acid. समझ में आ गया। मेटल जब एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो जनरली हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करता है। समझ में आ गए, समझ में आ गया। तो जिंक मेटल हो गया और एसिड देख लो, एसिड क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो ये आपके रिएक्ट करके क्या बनेगा, पॉप साउंड देता क्या, हाइड्रोजन गैस देंगे। समझ में आया। चलते हैं अब आगे की ओर। बोलता है क्या, one of the following medicine is a medicine for indigestion. एक आपका जो इंडाइजेशन के लिए क्या है, मेडिसिन है, कौन है वो हमें बताना है। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ये आपको जो है, ये आपका इंडाइजेशन का क्या है सर, मेडिसिन है। क्या, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आपका ऑप्शन हो जाएगा, ये आपका मेडिसिन है इंडाइजेशन के लिए। ऑप्शन क्या हो जाएंगे, सी हो जाएंगे 40 का। फिर बोलता है 41, 41 आपका बोलता है बी सीटिंग कंटेंट्स, जो आपके बी सीटिंग मधुमक्खी के स्टिंग में क्या कंटेंट करता है आपका, वहां पे एसिडिक लिक्विड कंटेंट करता है। क्या करता है सर, एसिडिक लिक्विड करता है, मिथेनोइक एसिड पाया जाता है। आपकी जो बी स्टिंग में होता है वो मिथेनोइक एसिड पाया जाता है, एसिडिक लिक्विड उसमें कंटेंट किया रहता है, क्या, फॉर्मिक एसिड पाया जाता है सर। समझ में आ गया। ऑप्शन क्या हो जाएंगे, ए हो जाएगा, क्योंकि उसमें क्या कंटेंट किया रहता है, एसिडिक लिक्विड। क्या होता है, फॉर्मिक एसिड कंटेंट करता है। फॉर्मिक एसिड क्या है, एसिडिक लिक्विड है। समझ में आ गया। अब आता है wasp sting content. Wasp sting जो है वो क्या कंटेंट किया हुआ रहता है, वास्प स्टिंग क्या कंटेंट किया, तो वास्प स्टिंग में क्या कंटेंट किया रहता है, उसमें अल्कलाइन लिक्विड कंटेंट क्या रहता है, क्या हो जाएगा ऑप्शन डी, उसमें बेस पाया जाता है सर। वास्प स्टिंग में वो काटता है या कुछ कहीं लग जाता है तो क्या उसमें जो होता है बेस कंटेंट होता है, तो बेस को न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या देना पड़ेगा, एसिड देना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको एसिड देना पड़ेगा। तो वास्प स्टिंग में क्या कंटेंट क्या रहता है, अल्कलाइन लिक्विड, बोले तो बेसिक लिक्विड कंटेंट क्या रहता है, बेसिक। समझ में आ गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43।
One of the following does not inject an acidic liquid, कि वन ऑफ द फॉलोइंग जो है वो क्या एसिडिक लिक्विड इंजेक्ट नहीं करता है into the skin through its sting. उसके स्टिंग के द्वारा हम लोग के स्किन में एसिडिक लिक्विड इंजेक्ट नहीं होता है, वो कौन है वो हमें बताना है। तो हनी बी में क्या होता है, एसिडिक लिक्विड होता है सर। एंट में भी क्या होता है, एसिडिक लिक्विड होता है सर। और नेटल लिप हेयर बी में भी क्या आपके ये क्या होते हैं, क्या होते हैं आपके एसिडिक लिक्विड होते हैं। तो किसमें आपका एसिडिक लिक्विड नहीं होता है, कौन कंटेन नहीं करता है, वास्प आपका जो है वेस्प, वो आपका स्टिंग में क्या होता है, अल्कलाइन लिक्विड होता है। तो किसमें एसिडिक लिक्विड नहीं होता है, वास्प में। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 44 की ओर। 44 आपका बोलता है क्या सर, 44 बोलता है कि a solution turn red litmus से ब्लू, क्या हो जाए, रेड लिटमस से ब्लू हो जाए तो its pH is likely to be. तो अगर बेस है तो ये आप होता है, ये क्या आपका पीएच वैल्यू होता है, पीएच स्केल है। पीएच स्केल में यहाँ पे 7 है, यहाँ पे 0 है और यहाँ पे आपका 14 है सर स्केल में। तो 0 से लेकर 7 तक ये क्या होता है, एसिड कहलाता है। 7 से लेकर 14 तक ये आपका क्या बेस कहलाता है, और 7 है तो ये क्या कहलाता है, न्यूट्रल कहलाता है सर। तो अगर रेड लिटमस से क्या हो जा रहा है, ब्लू हो जा रहा है, तो उसका पीएच वैल्यू क्या हो जाएगा, 7 से ग्रेटर होना चाहिए। तो 7 से ग्रेटर क्या है, देख लो यहाँ पे 10 है, ऑप्शन क्या हो जाएंगे, डी हो जाएंगे। तो बेस जो है वो रेड लिटमस से क्या हो जाता है, ब्लू हो जाता है, और पीएच वैल्यू से क्या होना चाहिए, 7 से लेकर 14 तक, तो क्या हो जाता है, 10 है। तो पीएच वैल्यू क्या होगा, 10 होगा। क्वेश्चन नंबर 45 बोलता है क्या, 45 बोलता है आपका ये सोल्यूशन टर्न्स ब्लू लिटमस से रेड, क्या हो जा रहा है, ब्लू लिटमस से रेड हो जा रहा है, तो इट्स पीएच इज, इज इसका पीएच जो होगा वो क्या होगा, तो आपका 7 से लेस होगा, 7 से छोटा होगा पीएच, पीएच वैल्यू का 7 से छोटा है तो क्या कहलाएगा, वो एसिड कहलाएगा सर। और ये कैसा रेड आपका ब्लू लिटमस से क्या हो जाता है, रेड हो जाता है, ब्लू लिटमस से क्या हो जाता है, रेड कलर में चेंज होता है, तो क्या हो जाएगा, लेस देन 7। कोई दिख रहा है, देखो 5 है, 5 क्या हो जाएगा, इसका पीएच वैल्यू 5 हो जाएगा। एसिड जो है पीएच वैल्यू कितना शो करेगा, 5 शो करेगा। समझ में आ गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46। 46 आपका बोलता है क्या सर कि a solution turns phenolphthalein indicator pink, phenolphthalein indicator को क्या पिंक में चेंज कर दे रहा है, तो the most likely pH of this solution will be. तो फिनोफ्थलीन इंडिकेटर कैसा होता है, कलरलेस होता है। वो अगर बेस में पड़ा, बेस में पड़ा तो ये क्या कलर को कैसा पिंक कलर में हो जाता है, और अगर आपका एसिड में है तो वो कलरलेस ही रहता है। समझ में आ गया। तो क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन 7, अगर पीएच वैल्यू, अगर पीएच वैल्यू ग्रेटर देन 7 है सर तो ये क्या होगा, ये आपका बेस कहलाएगा। और बेस में क्या होता है, वो फेनोथिलीन का इंडिकेटर में ये कलरलेस से, कलरलेस से क्या हो जाता है, आपका पिंक कलर में चेंज कर जाता है। क्या हो जाएगा आपका कलर ग्रेटर देन 7, देख लो कौन है ग्रेटर देन 7, 9 है, ये बेस हो जाएगा। 9 जो है पीएच वैल्यू क्या हो जाएगा, 9 हो जाएगा इसमें।
ये चार ऑप्शन में जो ग्रेटर देन सेवन होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नाइन। अब आता है फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन आपका बोलता है the colour of methyl orange indicator in a solution is yellow. तो आपके methyl orange indicator, methyl orange indicator इसका कलर कैसा होता है? ऑरेंज कलर होता है। जब न्यूट्रल में है तो ऑरेंज कलर। ऑरेंज से किसमें चेंज हो जा रहा है? येलो में चेंज हो जा रहा है सर। तो ये अगर ऑरेंज से येलो हो रहा है तो ये क्या हो रहा है? ये बेस सोल्यूशन है। क्या है? बेस है। The pH of this solution is likely to be, तो पीएच वैल्यू क्या होना चाहिए? ग्रेटर देन सेवन होना चाहिए। पीएच वैल्यू क्या होना चाहिए बेस के लिए? ग्रेटर देन सेवन होना चाहिए। तो क्या होगा? Is equal to seven, seven है तो क्या होता है? न्यूट्रल होता है। और लेस देन सेवन है तो क्या कहलाता है? ये कहलाता है आपका, क्या कहलाता है? एसिड कहलाता है। तो क्या हो जाएगा? मोर देन सेवन हो कहलाएगा सर, मोर देन सेवन। ऑप्शन क्या हो जाएँगे? डी हो जाएँगे। तो डी का जो बेस होता है, बेस जो पीएच वैल्यू वो क्या होता है? मोर देन सेवन होता है, ग्रेटर देन सेवन होता है, ठीक है, पीएच वैल्यू समझ में आ गया बेस के लिए। अब चलते हैं फोर्टी एट। फोर्टी एट आपको बोलता है bee stings can be treated with. तो बी स्टिंग अगर काटता है तो हम किससे उसको ठीक करते हैं सर? बी स्टिंग में क्या होता है आपका? एसिड होता है, एसिड होता है और उसमें हम क्या लगाते हैं? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट लगाते हैं। पोटासियम हाइड्रोक्साइड भी क्या है आपका? ये बेस है, लेकिन बेस एक क्या बी स्टिंग में क्या पाया जाता है आपका? एसिड पाया जाता है, मिथेनोइक एसिड। एसिड में क्या लगाना पड़ेगा बेस न्यूट्रलाइज करने के लिए? लेकिन स्ट्रॉन्ग बेस को हम नहीं लगाते हैं, तो क्या लगाएँगे यहाँ पे? सोडियम बाइकार्बोनेट, इसको हम खा भी सकते हैं। तो ये बेस को हम रब करते हैं तो क्या रिएक्ट करके क्या बना लेता है? सॉल्ट प्लस वाटर बना लेता है सर। तो क्या मेरा दर्द से राहत मिल जाता है। क्या लगाते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। फार्मूला क्या होता है? N A H C O three formula होता है सर। अब आता है फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन बोलता है wasp stings can be treated with. Wasp sting में क्या होता है? अल्कलाइन सोल्यूशन कंटेन क्या हो रहता है सर? अल्कलाइन सोल्यूशन कंटेन हुआ रहता है। तो इसमें क्या देना पड़ेगा? हमें एसिड देना पड़ेगा। न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या देना पड़ेगा? एसिड देना पड़ेगा। तो एसिड किसमें कंटेन किया हुआ देख लो, विनेगर। विनेगर में क्या कंटेंट किया रहता है? एसिटिक एसिड कंटेंट किया रहता है। इथेनोइक एसिड बोलो या आप एसिटिक एसिड उसमें पाया जाता है। फार्मूला क्या होता है? C H three C double O H formula होता है सर। तो आपके वास्प स्टिंग में क्या कंटेंट किया रहता है? अल्कलाइन सोल्यूशन बेस रहता है उसमें, और बेस में न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या ऐड करना पड़ेगा? आपको एसिड करना पड़ेगा। तो देख लो ऑप्शन में कौन एसिड है? विनेगर। विनेगर क्या है? एसिड है सर आपका। तो एसिड रिएक्ट करके क्या बना लेगा? न्यूट्रलाइज बना लेगा। तो इसको ट्रीट करने के लिए क्या यूज करते हैं? विनेगर यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आपको बोलता है it has been found that rubbing vinegar on the stung area of the skin of a person gives him relief.
The person has been stung by, तो बोलता है कि स्टंग एरिया में हम क्या अभी कर रहे हैं, विनेगर, विनेगर तो बोले तो एसिटिक एसिड है, क्या है सर, एसिड है। पर्सन को उससे रगड़ने पे स्किन पे अगर कोई काट लेता है स्टंग एरिया पे रब कर रहे तो पर्सन को क्या मिलता है, रिलीफ मिलता है। तो the person has been stung by, तो पर्सन को कौन काटा है वो उसमें क्या बेस वाला ही काटा होगा, तो बेस किसमें पाया जाता है, वास्प में पाया जाता है सर, किसमें पाया जाता है, वेस्प में पाया जाता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, वेस्प उसको काटा होगा। वेस्प में क्या होता है, अल्कलाइन सोल्यूशन होता है, अल्कलाइन सोल्यूशन होता है तो इसमें क्या कहिए हम विनेगर को ऐड कर दिए तो पर्सन को क्या मिला, न्यूट्रलाइज हो गया, रिएक्शन करके क्या कर दिया, न्यूट्रलाइज बना दिया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, और क्या किया, पर्सन को रिलीफ मिलने लगा, दर्द से क्या हुआ, राहत मिला। तो क्या वहां पे हो काटा होगा, कौन काटा होगा उसको, वेस्प काटा होगा सर। अब आता है नेक्स्ट 51, बोलता है fresh milk has a pH of 6, fresh milk का जो पीएच है कितना है, 6 है। When milk change into curd, milk क्या हो गया, कर्ड में चेंज हो गया, तो इसका पीएच वैल्यू क्या होगा, तो क्या हो गया, कर्ड में चेंज हो गया तो क्या हो जाएगा आपके बिकम लेस देन 6, क्या हो जाएगा आपका बिकम जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, लेस देन 6 हो जाएगा, क्या वो मोर एसिड बन जाएगा। क्या क्या हुआ, जैसे चेंज आपका हुआ क्या मिल्क से, मिल्क से किसमें चेंज हो गया आपका एसिड में, कर्ड में चेंज हुआ, कर्ड में चेंज होने के बाद क्या हो, ये मोर एसिडिक हो गया, तो क्या हो जाएगा, ये less than, more less than क्या हो जाएगा, 7 आ जाएगा सर। क्या हो जाएगा, मोर लेस देन क्या हो जाएगा, 7, आपका 6 हो जाएंगे, लेस देन क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, क्योंकि मिल्क का तो लेस देन 6 था और वो क्या हो गया, एसिड बन गया और खट्टापन उसमें आ गया, खट्टापन आ गया, एसिड बढ़ गया, एसिड बढ़ गया तो मतलब कि उसका पीएच वैल्यू जो है घट जाएगा, 6 से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका 6, ऑप्शन बी हो जाएंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52। 52 बोलता है आपका क्या कि the acid produced naturally in our stomach is, जो एसिड हमारा नेचुरली हमारा स्टोमक के द्वारा प्रोड्यूस होता है उस एसिड का नाम क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है सर। क्या ये वहां से हमें जनरेट हो रहा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड को जनरेट कर रहा है, क्या हो जाएगा ऑप्शन सी, हमारा स्टोमक से हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमेशा रिलीज होता है। अब आता है 53, the daffodil plants grow best in soil having a pH range of 6 to 6.5। Daffodil plants है वो आपका बहुत अच्छा से उग रहा है कहाँ पे, 6 से 6.5 अगर पीएच रेंज है उस सॉइल में। If this soil in garden has pH of 4.5, अगर आपका गार्डन का जो सॉइल है उसका पीएच कितना आ जाता है, 4.5 हो जाता है, मीन्स कि एसिडिक, मोर एसिडिक बन जाता है। Which substance need to be added to the soil in order to grow daffodil. Daffodil plants आपका गार्डन में उगने के लिए सॉइल का रेंज कितना होना चाहिए, पीएच रेंज का 6 से 6.5 में आपका उग जाता है। अगर सॉइल के गार्डन के में अगर सॉइल का पीएच वैल्यू क्या हो जाता है, 4.5 हो जाता है सर, तो उस सब्सटेंस क्या ऐड करेंगे कि डेफोडिल इजली वहाँ पे आपके गार्डन में उग जाए। तो आप क्या यूज करोगे, वहाँ पे लाइम यूज करोगे, क्योंकि यहाँ पे आपका एसिड हो गया, आपका जो सॉइल है वो कैसा एसिडिक हो गया, तो इसे हम न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बेस मिलाना पड़ेगा। तो बेस मिलाने के लिए कौन है बेस, आपका लाइम जो है सर वो आपका बेस है। तो लाइम को वहाँ पे क्या करेंगे, छिड़काव करेंगे। किसका ऐड करेंगे, लाइम का ऐड करेंगे। क्यों करें, दोनों फिर क्या हो जाए, आपका न्यूट्रल हो जाए, न्यूट्रल हो जाए और फिर आपका जो है सॉइल जो है वो क्या बन जाए, बेसिक बन जाए। ठीक है, फिर न्यूट्रलाइज होके फिर आपका वो क्या काम करना, मीन्स कि वहाँ पे पौधा इजली से उग सके। समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे और सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस। तो एक क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि यही एसिड बेस एंड सॉल्टेज का, the salt which will give an acidic solution on dissolving in water. तो अगर हम कौन सॉल्ट में अगर ऐड करेंगे एसिडिक सोल्यूशन देगा जब वाटर में हम डिजोल्व करेंगे सर, वाटर में जब डिजोल्व करेंगे तो कैसा एसिडिक सोल्यूशन दे, किसमें एसिडिक सोल्यूशन देगा, एसिडिक सोल्यूशन देना चाहिए। तो आपके स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड आपको पता होना चाहिए। जब स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड रिएक्ट करेगा, वीक एसिड रिएक्ट करेगा और जो सॉल्ट बनेगा सर वो सॉल्ट आपका क्या हो जाएगा, बेसिक होगा। कैसा नेचर होगा, बेसिक होगा। और बेसिक होगा तो इसका जो पीएच वैल्यू होगा ग्रेटर देन सेवन होगा। अगर स्ट्रॉन्ग बेस वीक एसिड के साथ रिएक्ट किया तो आपके जो सॉल्ट बनेंगे वो बेसिक बनेंगे। और अगर आपका weak base, weak base strong acid के साथ रिएक्ट किया तो वो आपका जो सॉल्ट बनेगा सर वो कैसा होगा, एसिडिक होगा। वो सॉल्ट कैसा होगा, एसिडिक होगा। इसका पीएच वैल्यू क्या होगा, लेस देन सेवन होगा। और स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड अगर आपका रिएक्ट किया तो आपका सॉल्ट जो बनेगा वो कैसा बनेगा, न्यूट्रल बनेगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग मिलके क्या हो गया, न्यूट्रल बना देगा। ठीक है, वो इसका जो पीएच वैल्यू होगा इज इक्वल टू सेवन होगा सर। अगर वीक एसिड और वीक बेस, अगर वीक एसिड और वीक बेस अगर रिएक्ट किया तो ये आपका सॉल्ट जो होगा वो सॉल्ट आपका कैसा होगा सर, न्यूट्रल होगा, और इसका वैल्यू जो पीएच वैल्यू होगा क्या होगा, इज इक्वल टू सेवन होगा। समझ में आ गया। तो आप बोल रहा है यहाँ पे जो क्वेश्चंस ये आपके पॉइंट माइंड में रखते हुए हम सॉल्व करेंगे कि the salt which will give an acidic solution on dissolving in water, water में डिसॉल्व करने पे कौन एसिडिक सोल्यूशन देगा। तो देखिए N H four, N H four C L, C L है, N H four C L है, इसको जब वाटर के साथ डिसॉल्व करोगे तो यहाँ से आप क्या बनेगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा प्लस क्या बनेगा, एच सी एल बनेगा सर। हाइड्रोलाइसिस पढ़े हो ना, हाइड्रोलाइसिस ऑफ सॉल्ट, तो यही आप अगर जब वाटर डालोगे तो ओ एच आपका क्या, आपके प्लस में जो जुड़ जाएगा और एच जो है नेगेटिव आयन के साथ जुड़ जाएगा। क्या बनेगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड। एमोनियम हाइड्रोक्साइड आपका जो है सर वो क्या है, वीक बेस है। क्या है सर, वीक बेस है। और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है।
अब स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से जब बना हुआ है तो आपका क्या, जो आपका सॉल्यूशन जो होगा, सॉल्ट जो होगा वो क्या होता है सर, आपका एसिडिक होगा। तो कौन हो जाएगा यहाँ पे, आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। के सी एल में देखो, के सी एल में अगर आप वाटर डालोगे, वाटर डालोगे तो डाल के देखो क्या बनेगा, के ओ एच प्लस क्या बनेगा, एच सी एल बनेगा। आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, और हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो ये क्या न्यूट्रल सॉल्यूशन बनेगा सर, ठीक है, न्यूट्रल सॉल्यूशन बनेगा। और आपका देखो ये भी sodium bicarbonate, sodium carbo sorry sodium carbonate है N A two C O three में पानी जब डाल दोगे, वाटर जब डाल दोगे सर, हाइड्रोलाइसिस करोगे, क्या बनेगा, सोडियम कार्ब आपके बनेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, और क्या बनेगा, कार्बोनिक एसिड बनेगा। आपका कार्बोनिक एसिड जो होता है H two C O three, आपका जो होता है वीक एसिड है सर, और आपका जो बेस है एन ए ओ एच, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या है, स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे आपका जो बेस, स्ट्रॉन्ग बेस आपका हो गया और वीक एसिड से बना हुआ है, तो आपका जो सोल्यूशन होगा क्या होगा, आपका आपका जो बेसिक होगा सर, क्या होगा, बेसिक होगा। ये भी आपका क्या, अगर वाटर डालोगे तो क्या बनेगा आपका C H three C double O H बनेगा और एन ओ एच बनेगा बेस। एन ओ एच जो बेस है आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग है, और एसिड जो है आपका क्या है, वीक है। तो ये आपका क्या है, जो सोल्यूशन बना है वो कैसा है सर, ये आपका बेसिक सोल्यूशन है। तो किसमें आपका एसिडिक सोल्यूशन होगा, जो इसमें बेस वीक हो और आपका, आपका एसिड स्ट्रोंग है, तो उसमें आपका एसिडिक सोल्यूशन होगा। क्या हो जाएगा, एमोनियम क्लोराइड। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी, क्योंकि एमोनियम हाइड्रोक्साइड जो है आपका वीक बेस है सर, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो बना है आपका क्या, स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो आपके सोल्यूशन जो होंगे एसिडिक होगा। समझ आ गया। चलते हैं next question, question number 55। 55 बोलता है one of the following salt will give an alkaline solution on dissolving in water. Water में डिजोल्व करने पर कौन आपका अल्कलाइन सोल्यूशन देगा सर, कौन अल्कलाइन सोल्यूशन देगा। जैसे यहाँ पे वाटर डालेंगे तो क्या बनेगा, एन ए ओ एच बनेगा और आपका H two C O three बनेगा। मीन्स कि आपका स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और आपका क्या, आपका वीक एसिड हो गया। स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड जब रिएक्ट करता है तो आपका सोल्यूशन जो होता है अल्कलाइन सोल्यूशन बोल सकते हैं या बेसिक सोल्यूशन होता है सर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा, यहीं से आपका मिल गया। बाकी देखो यहाँ पे बनेगा तो एन ए ओ एच और आपका H two S O four, sulphuric acid और आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये दोनों क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है और स्ट्रॉन्ग एसिड है सर। आपका यहाँ से अगर आप तोड़ोगे वाटर क्या बनेगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड और क्या बनेगा, एच सी एल। वाटर जब से डालोगे तो सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका क्या स्ट्रॉन्ग बेस है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका क्या है, वी आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो ये दोनों क्या न्यूट्रल सोल्यूशन बनाएगा, ये क्या है न्यूट्रल। यहाँ पे देखो एमोनियम, ये यहाँ पे बनेगा एमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपका sulphuric acid H two S O four. आपका सल्फ्यूरिक एसिड जो है स्ट्रॉन्ग एसिड है सर, और आपका जो बेस है वो क्या ऐसा है, वीक है। तो यहाँ पे जो सोल्यूशन होगा कैसा है, एसिडिक सोल्यूशन। तो हमें क्या निकालना है, बेसिक सोल्यूशन। मीन्स कि एसिड आपका वीक होना चाहिए और बेस आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो किसे मिल रहा है, ऑप्शन ए में मिल रहा है। समझ में आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56।
56 आपका बोलता है the salt which will give a neutral solution of dissolving in water will be. किसमें आपका न्यूट्रल सोल्यूशन जब वाटर में डिजोल्व करेंगे तो न्यूट्रल सोल्यूशन जो है उसको डिजोल्व करेगा। न्यूट्रल सोल्यूशन को डिजोल्व कर रहे हैं वाटर में तो क्या, ठीक है, कौन सॉल्ट होगा जो न्यूट्रल सोल्यूशन मिलना चाहिए, ठीक है, न्यूट्रल सोल्यूशन कौन होगा। तो यहाँ पे वाटर में जैसे डिजोल्व करेंगे तो ये आपका क्या बनेगा सर, आपका ए यहाँ पे H बनेगा, यहाँ पे NOH बनेगा। तो आपके ये जो C H three C double O H ये क्या हो गया, एसिटिक एसिड हो गया, और एन ए ओ एच आपका क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस हो गया, और ये आपका वीक एसिड है सर। क्या होना चाहिए, दोनों वीक एसिड वीक बेस होना चाहिए या स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए, क्यों, न्यूट्रल सॉल्यूशन पाने के लिए। तो यहाँ पे एमोनियम, एमोनियम क्लोराइड, तो एमोनियम क्लोराइड में क्या हो जाएगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो जाएगा सर, एच सी एल हो जाएगा। एच सी एल आपका क्या है, एच सी एल आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है सर, और एमोनियम हाइड्रोक्साइड आपका क्या है, वीक बेस है सर। फिर के सी एल, के सी एल में आपका क्या है, के ओ एच आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या हो गया आपका स्ट्रॉन्ग बेस हो गया सर, और hydrochloric acid H C L, H C L क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया सर। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस जब रिएक्ट करेगा तो कैसा सोल्यूशन देगा आपका, न्यूट्रल सोल्यूशन देगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा सर। क्या होगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। समझ में आ गया। देखो ऑप्शन डी भी देखोगे तो क्या बनेगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड और क्या बनेगा, H two C O three बनेगा। तो आपके H two C O three carbonic acid और आपका, अ, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है और वीक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो क्या बनेगा आपका बेसिक सोल्यूशन। तो हमें क्या निकालना है, न्यूट्रल सोल्यूशन। न्यूट्रल सोल्यूशन किसमें देगा, स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड किसमें मिलेगा, के सी एल में सर। किसमें, कौन सा सोल्यूशन में, के सी एल में। समझ में आ गया। चलते हैं next question. The process, the product of chloro, chlor alkali process are, जो क्लोर अल्कली प्रोसेस में क्या होता है, सोडियम क्लोराइड को, सोडियम क्लोराइड को वाटर के प्रेजेंस में क्या करते हैं, क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करवाते हैं। सोडियम क्लोराइड को वाटर के प्रेजेंस में, वाटर के प्रेजेंस में क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करवाते हैं। इलेक्ट्रोलाइसिस करवाने के बाद हमें जो मिलता है क्या बनता है, एन ए ओ एच मिलता है, प्लस सी एल टू मिलता है, प्लस एच टू गैस मिलता है। तो आपके जो मिलेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस मिलता है सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अल्कली देखो बेस से हो गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस हो गया, क्लोर क्लोरीन भी मिलता है क्या, सी एल टू गैस। तो आप क्या ऑप्शन बी हो जाएंगे। समझ आ गया। चलते हैं 58 की, question number 58, the number of molecules of water crystal, crystal present in washing soda. तो वॉशिंग सोडा में वाटर क्रिस्टल का मॉलिक्यूल्स कितना नंबर प्रेजेंट होता है ये में, तो फार्मूला आपको पता होना चाहिए था, N A two C O three dot ten water हो, ten water, ten molecule of water आपके प्रेजेंट होते हैं। कितना हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। कितना, टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर है उसमें क्या है सर, प्रेजेंट होता है। कितना, ten molecule of water present होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। Question number 59, question number 59 बोलता है क्या कि the salt whose aqueous solution will turn blue litmus to red is.
कि जो सोल्यूशन में आपका क्या हो जाए, ब्लू लिटमस से रेड में चेंज हो जाए, मतलब कि आपका सोल्यूशन कैसा होना चाहिए सर, एसिडिक सोल्यूशन होना चाहिए। कैसा सोल्यूशन होना चाहिए, एसिडिक सोल्यूशन होना चाहिए। एसिड में क्या होता है, ब्लू लिटमस को रेड में चेंज करता है, मींस कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस होना चाहिए। क्या होना चाहिए, याद रखना, स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड और क्या वीक बेस होना चाहिए। तो देखो एमोनियम सल्फेट में, एमोनियम सल्फेट में अगर बनाए तो यहाँ क्या बनेगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड, जो आपका क्या है सर, वीक बेस है, क्या है, एमोनियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस हो गया। और आपका यहाँ पे क्या, सो आपके sulphuric acid H two S O four, आपका हाइड्रोजन सल्फेट, ये आपका क्या, आपका स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया सर। तो weak acid, sorry strong acid और वीक बेस के साथ आपका क्या बनेगा, आपका जो सोल्यूशन वो क्या करेगा, एसिडिक सोल्यूशन होगा, और वो लिटमस पेपर को ब्लू लिटमस से किसमें, रेड में चेंज करेगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। समझ में आ गया। सोडियम एसिटेट में देखो, सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका क्या स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और एसिटेट है तो आप क्या एसिटिक एसिड होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लो, सोडियम क्या है, C H three, sodium acetate, formula क्या होता है, C H three C double O N A होता है। आप क्या किए, इसमें वाटर डाल दिए सर, तो यहाँ पे एच लगेगा और यहाँ पे क्या ओ एच लगेगा, ठीक है। तो ये आपका जो आपका यहाँ बन गया, क्या बना देखिएगा, यहाँ पे एन ओ एच जो क्या स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और आपका C H three C double O H acetic acid क्या वीक एसिड हो गया। तो ये आपका जो सोल्यूशन हो जाएगा कैसा हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा सर। कैसा होगा, बेसिक। तो बेसिक में आपका क्या है, आपका रेड लिटमस से ब्लू चेंज होता है। हमें क्या निकालना है, ब्लू लिटमस से रेड किसमें चेंज करेगा, तो किसमें करेगा, एमोनियम सल्फेट में ही करेगा, क्योंकि यहाँ पे वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बनना है तो आपका जो सोल्यूशन होगा एसिडिक होगा, ठीक है, एसिडिक होगा, इसलिए ऑप्शन क्या हो गया, डी हो गया। चलते हैं sixty, question number sixty. Question number sixty आपको बोलता है क्या, the aqueous solution of one of the following salt will turn red litmus to blue. Means कि आपका बेसिक सोल्यूशन पहचानना है। बेस में क्या होता है, रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करता है, तो दिस सॉल्ट इज, वो सॉल्ट क्या होना चाहिए, मीन्स कि यहाँ पे आपका वो सॉल्ट जो होगा सर बेसिक है, तो स्ट्रॉन्ग बेस और आपका क्या होना चाहिए, वीक एसिड होना चाहिए, वो हमें निकालना है। तो पोटासियम क्लोराइड में पोटासियम हाइड्रोक्साइड आपका वह स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और आपका sulphuric acid, sulphuric acid H two S O four, ये भी आपका क्या स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया। तो ये आपका जो सॉल्ट होगा ये क्या ऐसा होगा, न्यूट्रल सॉल्ट होगा सर, ठीक है। आप देखो सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट भी क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और आपका सल्फ्यूरिक एसिड बनेगा, देगा वो वाटर जैसे डालोगे तो H two S O four और आपका क्या सोडियम हाइड्रोक्साइड देगा एन ए ओ एच। ये दोनों क्या स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसलिए आपका ये क्या वो जो न्यूट्रल सोल्यूशन है आपका लिटमस में कोई इफेक्ट नहीं होगा। फिर सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड है सर, तो यहाँ पे भी आपका क्या स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड, क्या सोडियम हाइड्रोक्साइड और आपका क्या मिल रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जब वाटर इसमें डाल रहे हो तो, तो ये आपका क्या है, आपका जो सॉल्ट है सर ये कैसा सॉल्ट है, आपका न्यूट्रल सॉल्ट है। पोटासियम कार्बोनेट, पोटासियम कार्बोनेट में देखो कि वाटर जैसे डालो क्या हो जाएगा, के ओ एच होगा और आपका कार्बोनेट क्या हो जाएगा, H two C O three बनेगा।
तो आपके H two C O three क्या है, आपका कार्बोनिक एसिड है, वो कैसा एसिड है सर, वीक एसिड है। और आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड कैसा है, आपका स्ट्रॉन्ग बेस है। कैसा है, स्ट्रॉन्ग बेस। तो आपको पता है कि स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड जब रिएक्ट करता है तो आपका क्या बनाता है, आपका बेसिक सॉल्ट बनाता है। बेसिक सॉल्ट बनाता है तो लिटमस पेपर को वो रेड लिटमस को किसमें चेंज कर देगा, ब्लू में चेंज कर देगा सर। तो ऑप्शन क्या हो जाएँगे आपके, डी हो जाएँगे। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आप चलते हैं 61। 61 आपका क्या बोलता है, the salt whose aqueous solution will have no effect on either litmus paper, red litmus और ब्लू लिटमस। कि किसी पे तो कैसा सॉल्ट होना चाहिए, आपका न्यूट्रल सॉल्ट होना चाहिए सर। तो देखो यहाँ पे वाटर डालो तो ये आपका क्या हो जाएगा, के ओ एच होगा, और आपका क्या हो जाएगा, ये H two S O four हो जाएगा। क्या हो गया, ये स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड। जब स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, न्यूट्रल सॉल्ट बनाता है सर, न्यूट्रल सॉल्ट। तो ये क्या है आपका, ये स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, इसलिए आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, इस पे आपका लिटमस पेपर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। किस पे, ऑप्शन ए पे। यहाँ पे देखो सोडियम कार्बोनेट देखोगे तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और कार्बोनिक एसिड से बना हुआ है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका इफेक्ट, ये कैसा सॉल्ट होगा, बेसिक सॉल्ट होगा। तो ये आपका रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देगा। एमोनियम सल्फेट, एमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपका सल्फ्यूरिक एसिड से बना हुआ है, आपके वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है। सोल्यूशन कैसा, सॉल्ट जो कैसा है सर, आपका एसिडिक है, तो मीन्स कि वो रेड लिटमस को, ब्लू लिटमस को किसमें चेंज कर देगा, रेड में चेंज कर देगा। सोडियम एसिटेट, तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका स्ट्रॉन्ग बेस और आपका एसिटिक एसिड वीक एसिड से बना हुआ है, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना हुआ है, इसलिए आपका ये क्या हो जाएगा, जो सॉल्ट है वो बेसिक सॉल्ट है, और आपको लेड आपका क्या red litmus sorry blue litmus को किसमें चेंज कर देगा, सॉरी सॉरी आपका ये क्या बेसिक सॉल्ट है तो रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देगा सर। कौन, सोडियम एसिटेट। तो कौन चेंज नहीं कर पाएगा, आपका पोटासियम सल्फेट, क्योंकि दोनों स्ट्रॉन्ग बेस है और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है सर। समझ में आ गया, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएँगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 आपका बोलता है क्या, क्या the aqueous solution one of the following salt will turn phenolphthalein indicator pink. Phenolphthalein indicator को किसमें चेंज कर देगा, पिंक में। कौन फिनोफ्थेलिन इंडिकेटर को आपका कलरलेस से पिंक में चेंज करता है, बेस। क्या बेस, मीन्स कि सॉल्ट कैसा होना चाहिए, बेसिक नेचर का होना चाहिए। मीन्स कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से आपका सॉल्ट बना हुआ होना चाहिए सर, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना हुआ चाहिए। तो यहाँ से आप देखो क्या हो गया, यहाँ पे केसीएल में देखोगे तो पोटासियम हाइड्रोक्साइड और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड दोनों क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ बना हुआ है। यहाँ पे देखोगे तो आप जैसे वाटर डालोगे तो के ओ एच, के ओ एच आपका क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस, और H two S O four आप जैसे बना वो क्या बनेगा, आपका स्ट्रॉन्ग एसिड। तो इसमें आपका जो हो गया ये भी क्या है सर, ऑप्शन बी में भी आपका न्यूट्रल सॉल्ट है, ठीक है, न्यूट्रल सॉल्ट है। के टू सी ओ थ्री, तो के टू सी ओ थ्री में क्या बनेगा, जैसे वाटर डालेंगे के ओ एच जो बनेगा, और आपका सी ओ थ्री में क्या एच टू सी ओ थ्री, वहाँ पे हाइड्रोजन। तो ये आपका किससे किससे बना हुआ है, आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड और आपका कार्बोनिक एसिड से बना हुआ है सर। कार्बनिक एसिड आपका वीक एसिड है और आपका के ओ एच जो है स्ट्रॉन्ग बेस है। तो हमें किससे बनाना चाहिए था, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड। देखो ऑप्शन क्या मिल गया, ऑप्शन सी जो होगा वो फिनोफ्थेलिन इंडिकेटर को किसमें, पिंक में टर्न कर देगा, मीन्स कलरलेस से पिंक में चेंज कर देगा सर। कौन करता है, बेस। तो बेसिक सोल्यूशन हमें आना चाहिए था ना, बेसिक सॉल्ट, तो कौन होगा, के टू सी ओ थ्री। समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। के एन ओ थ्री में देखोगे तो के ओ एच और क्या बनेगा आपका नाइट्रिक एसिड बनेगा, एच एन ओ थ्री, ठीक है। तो नाइट्रिक एसिड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसलिए ये न्यूट्रल सॉल्ट है। समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट। अब आता है formula of baking soda. Formula of baking soda, formula of baking soda का फॉर्मूला क्या होता है, बेकिंग सोडा जो कॉमन नेम है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट आपका केमिकल नेम है, और फॉर्मूला जो होता है इसका N A H C O three होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। के टू सी ओ थ्री ये क्या है, पोटासियम कार्बोनेट है सर, ये पोटासियम बाइकार्बोनेट है और ये सोडियम कार्बोनेट है, ये सोडियम, सोडियम कार्बोनेट, ये क्या वॉशिंग सोडा है, ठीक है, ठीक। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। बेकिंग सोडा का formula N A H C O three होता है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन 64। 64 बोलता है which of the following is treated with chlorine to obtain bleaching powder. Bleaching powder को ऑब्टेन करने के लिए क्लोरीन से कौन ऑब्टेन होता है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को जब क्लोरीन से पास करवा देते हैं सर, तो ये क्या बना लेता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बना लेता है, प्लस वाटर बाहर निकल जाता है, ठीक है, ये आपका बना लेता है। समझ आ गया, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को जब हम क्लोरीन से पास करवा देते हैं तो क्या बनता है, आपका ब्लीचिंग पाउडर बनता है। फार्मूला क्या होता है, calcium oxy C S O C C A O C L two हो जाता है सर। 65 बोलता है क्या, 65 कि plaster of Paris is prepared by heating one of the following to the temperature of 100 degree Celsius. 100 degree Celsius में हम प्लास्टर ऑफ पेरिस को कैसे बनाते हैं, किसको हीट करते हैं, तो आप किसको हीट करोगे, आप करते हो कैल्शियम सल्फेट। जिप्सम को जब आप 100 डिग्री सेल्सियस पे हीट करते हो तो क्या बनता है सर, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। क्या हो जाएगा, calcium sulphate dot two water. Gypsum को जब जिप्सम जिप्सम को जब हम 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या करें, हीट करें लिमिटेड टेम्परेचर पे, तो क्या बनता है, आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है, पॉप बनता है, पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है, ठीक है। तो ये आपका बनता है। जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है sir, calcium sulphate, calcium sulphate dot two water होता है। इसको 100 डिग्री सेल्सियस पे हीट करेंगे तो क्या बनता है, plaster of Paris, calcium sulphate dot half water बनता है। क्या होता है, हाफ वाटर, डेढ़ वाटर जो है, आपका one and half molecule of water क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है, और ये आपका क्या बन जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा सर, डी हो जाएगा। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर 66। 66 आपका बोलता है a salt whose aqueous solution will have a pH of more than 7 will be. अगर पीएच आपका कितना है, ग्रेटर देन 7 है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, बेसिक सोल्यूशन होगा सर, बेसिक सॉल्ट होगा, बेसिक सॉल्ट होगा। ग्रेटर देन 7 है तो ये क्या बेसिक सॉल्ट होगा। तो बेसिक सॉल्ट मतलब आपका स्ट्रॉन्ग बेस होगा और वीक एसिड होंगे, strong weak acid plus strong base होगा, जो आपका सॉल्ट बना होगा स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना हुआ होगा। तो निकालो, यहाँ पे देखो ये आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड और आपका, अ, कार्बोनिक एसिड से बना हुआ है आपका पोटासियम कार्बोनेट सर। तो ये आपका जो यहाँ पे देखो पोटासियम हाइड्रोक्साइड क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस हो गया, और आपका वीक एसिड क्या हो गया, आपका वीक एसिड आपका क-, कार्बोनिक एसिड जो है वो आपका वीक एसिड है। तो स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना हुआ है, तो इसका पीएच वैल्यू जो होगा ग्रेटर देन 7 होगा, क्योंकि ये सलो-, जो सॉल्ट है वो कैसा सॉल्ट है, बेसिक है सर। कैसा सॉल्ट है, बेसिक सॉल्ट है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब आता है के टू एस ओ फोर, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से, ये आपका पोटासियम हाइड्रोक्साइड और आपका सल्फ्यूरिक एसिड से बना हुआ है। तो स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड, इसका पीएच वैल्यू क्या हो जाएगा, 7 होगा। ये क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन 7 होगा। और इसका जो पीएच, ये आपका क्या है, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है सर, सोडियम हाइड्रोक्साइड और आपका क्या से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। इसका भी पीएच वैल्यू जो होगा आपका क्या, इक्वल टू 7 होगा सर। ये एमोनियम, एमोनियम क्लोराइड, ये आपका क्या, एमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपका क्या, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल से बना हुआ है। मीन्स कि यहाँ पे आपका स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बना हुआ है, तो इसका जो आपका जो सोल्यूशन होगा कैसा, एसिडिक होगा, और इसका पीएच वैल्यू क्या होगा, लेस देन 7। तो ग्रेटर देन 7 किसमें आया, देख लो ऑप्शन ए में आया। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 बोलता है a salt is dissolve in water. एक सॉल्ट को क्या किए, वाटर में डिजोल्व किए, ठीक है। PH of this salt solution is measured with a universal indicator paper. और पीएच का जो सॉल्ट सोल्यूशन है उसका जो पीएच हम लोग मेजर कैसे किए, यूनिवर्सल इंडिकेटर पेपर से किए। If the pH solution is less than 7, अगर पीएच सोल्यूशन क्या आ गया, लेस देन 7 आ गया सर, तो salt is most likely to be. तो सॉल्ट क्या होगा आपका, एसिडिक सॉल्ट होना चाहिए। एसिडिक सॉल्ट मीन्स कि आपका स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बना होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से। तो यहाँ पे आप देखो ये आपका कैसे बना है, C H three C double O H, ये एसिडिक एसिड वीक एसिड हो गया, और आपका एन ए ओ एच, जब वाटर डालोगे तो एन ए ओ एच क्या, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ है सर। तो इसका पीएच वैल्यू जो होगा ग्रेटर देन 7 होगा।
N A two C O three आपका ये जो बना हुआ है N A O H, strong base, strong base और आपका carbonic acid H two C O three. Water जैसे डालोगे तो यहाँ पे नेगेटिव में क्या होगा, पॉजिटिव आयन आएगा और पॉजिटिव आयन में क्या, नेगेटिव आयन में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, आपका जो बनेगा ये N A O H strong base और आपका H two C O three क्या आपका क्या बन रहा है, स्ट्रॉन्ग बेस और क्या बन रहा है, वीक एसिड बन रहा है। तो इसका जो पीएच वैल्यू होगा वो क्या हो जाएगा सर, ग्रेटर देन सेवन होगा। फिर के सी एल में देखो, के सी एल में के ओ एच क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और आपका S C L, S C L और पोटासियम हाइड्रोक्साइड से बना हुआ है। तो आपके स्ट्रॉन्ग बेस और क्या बना है आपका स्ट्रॉन्ग एसिड से, तो इसका पीएच वैल्यू क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। वाटर डालो, वाटर एच, ठीक है, पॉजिटिव आयन में ओ एच माइनस डाल दो और अगर नेगेटिव आयन में क्या करो, एच जोड़ दो। समझ आ गया। तो ए एमोनियम क्लोराइड है, एमोनियम क्लोराइड है तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, एमोनियम हाइड्रोक्साइड से बना हुआ, वाटर जैसे डालें N H four O H और आपका क्या एच सी एल से बना हुआ है। तो यहाँ पे आपका वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, तो इसका जो सोल्यूशन होगा, ये सॉल्ट जो है एसिडिक सॉल्ट है सर, और इसका पीएच वैल्यू जो है लेस देन सेवन, तो लेस देन सेवन वाला हमें निकालना था ना, क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। समझ में आ गया। अब चलते क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, समझ में आया सर, समझ में आया, ठीक है। सिक्सटी एट आगे चल रहे हैं। Which of the following salt will give an aqueous solution having pH of almost seven. अगर जिसका ऑलमोस्ट पीएच वैल्यू क्या है, सेवन है, सेवन है मतलब कि ये दोनों स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस से बना हो या वीक एसिड और वीक बेस से बना हो, ये दोनों तो इसका जो आपका सॉल्ट जो होगा क्या होगा, इसका पीएच वैल्यू सेवन होगा या न्यूट्रल सॉल्ट कहलाएगा। तो यहाँ पे देखो N H four N O three, ये आपका जो है N H four, N H four O H, water डालेंगे तो यहाँ पे एन एच फोर प्लस है, एन ओ थ्री क्या है, माइनस है, तो आपके N H four O H हो गया, ये आपका क्या है सर, वीक बेस है आपका। और क्या एच डालेंगे तो क्या हो जाएगा, H N O three nitric acid, H N O three nitric acid जो है आपका क्या है सर, स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो वीक एसिड और आपका वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, तो इसका पीएच वैल्यू जो होगा लेस देन सेवन होगा सर। हमें क्या लाना है, इक्वल टू सेवन देखना। एमोनियम क्लोराइड, ये आपका एमोनियम हाइड्रोक्साइड और आपका किसका, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से बना हुआ है, मीन्स की वीक बेस और आपका स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, मीन्स की इसका जो पीएच वैल्यू होगा लेस देन सेवन होगा, क्योंकि सॉल्ट कैसा है, एसिडिक है। कैल्शियम क्लोराइड, यहाँ पे आपका C A O H whole two और आपका क्या, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से बना हुआ है, मीन्स कि ये आपका जो, ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है, वीक बेस है सर, और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसा है, स्ट्रॉन्ग बेस एसिड है, मीन्स कि ये जो आपका सोल्यूशन है या सॉल्ट है कैसा है, एसिडिक सॉल्ट है, मीन्स कि इसका पीएच वैल्यू क्या होगा, लेस देन सेवन होगा।
आप देखो के सी एल, के सी एल में क्या के ओ एच प्लस किससे बना हुआ है, एच सी एल से बना हुआ है, मीन्स की स्ट्रॉन्ग बेस और किससे, स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, मीन्स कि इसका पीएच वैल्यू जो होगा क्या होगा, इक्वल टू सेवन होगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो ये आप क्या करो कि ये सब सॉल्ट में कि हमें पता करना कि स्ट्रॉन्ग एसिड बना है कि किससे, सॉल्ट जो है एसिडिक है, न्यूट्रल है या बेसिक है, तो आप क्या करो पानी पहले डाल दो, पानी डालो, ओ एच आपका किसमें ऐड करना है, ओ एच माइनस आपको पॉजिटिव आयन वाला में ऐड करना है और एच प्लस आपको नेगेटिव आयन में बनाना है, और देखना कि किसका किसका कौन स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से बना हुआ है, तो आपके जो सॉल्ट होंगे वो आपका बेसिक हो जाएगा, उसका पीएच वैल्यू ग्रेटर देन सेवन हो जाएगा, और ये आपको चेक कर लेना है। समझ में आ गया? तो इस तरह से आप सारे क्वेश्चंस सॉल्व करना है। समझ आया? ये आपको चैप्टर में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ में आया होगा, ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी आएंगे, ठीक है। Thank you.